हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का न्यू अपडेट के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो अपडेट है आपकी रहने वाली है अगर आप आरआरबी में किसी भी पोस्ट के लिए ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं, NTPC under graduate level post के लिए या ग्रेजुएट लेवल पोस्ट के लिए, और आपको फॉर्म में कास्ट कम्युनिटी जानकारी फिल करने में दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपका जो कास्ट कम्युनिटी सर्टिफिकेट वो आपका स्टेट लेवल का रहने वाला है या आपका सेंट्रल लेवल का रहने वाला है। अगर आपका सेंट्रल लेवल का लगने वाला है तो आपको सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट आपको किस प्रकार बनवाना है, फॉर्म का फॉर्मेट क्या रहने वाला है, फॉर्म को कैसे फिल करना है, आपको जाना कहाँ होगा, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा, दिया जाएगा। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा लास्ट तक वॉच करेंगे। अगर आपको किस पर, किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम चेक करेंगे इशूइंग अथॉरिटी कि किस अथॉरिटी के पास आपको जाना होगा इस सर्टिफिकेट को बनवाने के लिए। तो यहाँ पे आप सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे एससी सेलेक्ट करेंगे, then यहाँ पे आपको I agree में क्लिक कर लेना है। इसके पश्चात आपको यहाँ पे इशूइंग अथॉरिटी में आपको क्लिक करना है। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे इशूइंग अथॉरिटी में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अथॉरिटी का, यहाँ पे आप इन अथॉरिटी के पास आप जाके अपना सेंट्रल लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो आप बनवा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो स्टेट लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका आरआरबी का इसमें आपको नहीं चलने वाला है। आरआरबी का किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपका सेंट्रल लेवल का ही सर्टिफिकेट आपको बनवाना होगा। तो आपको करना क्या होगा, इन अथॉरिटी के पास आपको जाना होगा और आपको बनवाना होगा। कैसे बनवाना है ये मैं आपको बताऊंगा बाद में। सबसे पहले आपको चेक कर लेना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एसटी हो या आप एससी हो, अथॉरिटी जो होता है वो आपका सेम रहने वाला है। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो ओबीसी में आप यहाँ पे तहसीलदार से बनवा सकते हैं। जैसे कि अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे अथॉरिटी में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे तहसीलदार का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें आप तहसीलदार से बनवा सकते हैं। बाकी जो अगर आप S T S C category से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे जाना होगा जिला मजिस्ट्रेट के पास, या जो भी यहाँ पे आपको अथॉरिटी मैंने यहाँ पे बताया है उन अथॉरिटी के पास आपको जाना होगा। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आप लोगों को फॉर्मेट बता देता हूँ, फॉर्म का फॉर्मेट क्या रहने वाला है और आपको फॉर्म को कहाँ से डाउनलोड करना है, आपको जाना कहाँ है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे सेंट्रल लेवल में कास्ट सर्टिफिकेट बनवाने के लिए सबसे पहले आपको डाउनलोड करना होगा इसका फॉर्मेट। तो इसका जो फॉर्मेट होता है वो आपको रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का ऑफिशियल साइट में ही आपको देखने को मिल जाएगा। डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आना है आपको गूगल में और आपको सर्च करना है आरआरबी।
जैसे आप आरआरबी सर्च करेंगे, सबसे पहले नंबर में आपको देखने को मिल जाएगा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें आप जैसे क्लिक करेंगे तो इसका ऑफिशियल डैशबोर्ड में इस प्रकार आप आ जाएंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको फॉर्मेट डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पे डाउनलोड फॉर्मेट में क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे डाउनलोड फॉर्मेट में क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कैटेगरी वाइज आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का लिंक। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले एस टी एस सी आता है, इसके बाद आपका ओ बी सी आता है, ई डब्ल्यू एस आता है, ई बी सी आता है। ऐसे ही अगर आप डिसेबल कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे इसका भी आपको सर्टिफिकेट का फॉर्मेट जो होता है वो आपको मिल जाता है। जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो कैटेगरी का जो होता है आपको फॉर्मेट डाउनलोड कर लेना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि अगर आप फॉर्मेट डाउनलोड कर रहे हैं S T S C category का, अगर आपको एस टी या एस सी कैटेगरी का सेंट्रल लेवल में सर्टिफिकेट बनवाना है तो इसके लिए आपको ये जो फॉर्मेट होता है ये आपको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के पश्चात आपको सबसे पहले आपका नाम यहाँ पे एंटर करना होगा, ये फिल करना होगा। सबसे पहले आपको ये जो फॉर्म होता है ये आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है। यहाँ पे आपको जानकारी को फिल करना है, आपका बेसिक से जो भी जानकारी होता है, जो भी आपको यहाँ पे पूछा गया है वो आपको फिल करना होगा। सबसे पहले आप यहाँ पे नाम एंटर करेंगे, आप किसके सन या डॉटर हैं आप वो आप फिल करेंगे, आपका पिताजी का नाम आपको एंटर कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे विलेज या टाउन का नाम एंटर करना है। यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट एंटर करेंगे, किस स्टेट से बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। यहाँ पे आपका जो कास्ट जो होता है या कम्युनिटी जो भी होता है वो आपको कास्ट एंटर करना होगा। तो इस प्रकार आपको यहाँ पे जानकारी को फिल करना होगा। ऐसे ही देखिए दोस्तों, यहाँ पे ओबीसी के लिए आपको क्या फॉर्म लगने वाला है ये भी मैं बताऊंगा इसी वीडियो में। आपको वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। इसके बाद सिंपली ऊपर के स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे सेम आपका यहाँ पे प्रोसेस रहने वाला है। आपको बेसिक से जो भी जानकारी होता है वो आपको फिल करना होगा, जैसे कि आपका नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, होम टाउन हो गया, डिस्ट्रिक्ट हो गया, स्टेट हो गया, कौन सा कास्ट से बिलोंग करते हैं वो कास्ट आपको यहाँ पे फिल करना होगा। इशू यहाँ पे जो भी आपका यहाँ पे रहने वाला है स्टेट और डिस्ट्रिक्ट वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। डेट आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो बेसिक से जानकारी आपको यहाँ पे फिल करना होगा। फिल करने के पश्चात आप सिंपली ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पे आपको डेट और प्लेस का नाम आपको एंटर करना होगा। Then यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको साइन सिग्नेचर करवाना होगा इस वाले बॉक्स में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको साइन सिग्नेचर कहाँ से करवाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इन ऑफिसर के पास आपको चले जाना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास चले जाना है, कलेक्टर के पास, या आपको यहाँ पे जो भी आपको देखने को मिल जा रहा है इनमें से आपको किसी भी एक के पास चले जाना है। वहाँ पे आपका जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका बन जाएगा, आपका साइन सिग्नेचर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको लेके क्या क्या जाना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको राशन कार्ड लेके जाना है, राशन कार्ड आप लेके जाना ना भूलें। इसके बाद आपका जो आधार कार्ड होता है वो लेके जाएंगे। आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट आपने बनवाया होगा और निवास प्रमाण पत्र, अगर आपके पास आय प्रमाण पत्र है तो वो भी आप लेके जाएंगे। साथ में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट आपने स्टेट वाला बनवाया है वो भी सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको संलग्न कर देना है, दस्तावेज को आपको जमा कर देना है।
आपका जल्द ही आपका बन जाएगा, ज़्यादा देर नहीं लगेगा क्योंकि आपको ऑफलाइन ये साइन सिग्नेचर करवाना है, तो आपका ज़्यादा देर लगने वाला नहीं है। तुरंत आपको यहाँ पे साइन सिग्नेचर हो जाएगा और आपका जो सेंट्रल लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे रीज़न पूछा जाएगा तो आप बता देना डायरेक्टली कि आरआरबी का फॉर्म अप्लाई कर रहा हूँ तो सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट मांग रहा है, जिसके कारण मुझे इसकी आवश्यकता है, तो वहाँ पे आपका जल्द ही काम हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको यहाँ पे आपका जो साइन सिग्नेचर लगने वाला है वो आप करवा लेंगे। फिर से यहाँ पे बता दे रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे इन ऑफिसर के पास आपको जाना होगा, आपको चेक कर लेना है, जैसे कि आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो गया, डिप्टी कलेक्टर हो गया, कलेक्टर हो गया, आपको तहसीलदार के पास नहीं जाना है। तहसीलदार में आपका ये सर्टिफिकेट नहीं बनने वाला है क्योंकि आपको यहाँ पे तहसीलदार का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है, तो आपको इन ऑफिसर जो होता है इनके पास आपको चले जाना है। ऐसे ही देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं तो आपको ये फॉर्म को डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड कैसे करना है ये मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है। आप इसको जैसे डाउनलोड करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है। प्रिंट आउट निकलवाने के पश्चात आपको सबसे पहले आपका नाम यहाँ पे फिल करना होगा, पिताजी का नाम आप यहाँ पे फिल करेंगे, विलेज का नाम आप यहाँ पे फिल करेंगे, डिस्ट्रिक्ट या डिवीज़न का नाम आप यहाँ पे देंगे, स्टेट या यूनियन टेरिटरी का आप यहाँ पे नाम फिल कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप किस जाति समुदाय से बिलोंग करते हैं, किस कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वो आप यहाँ पे कास्ट कैटेगरी यहाँ पे आपको देना है। डेट आपको मेंशन करना है, जो भी आपका यहाँ पे डेट होगा वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। इसके पश्चात आपको यहाँ पे फादर का नाम फिल करना है, यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पे फिल करेंगे, स्टेट या यूनियन टेरिटरी आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके पश्चात आप सिंपली ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको साइन सिग्नेचर करवाना होगा। साइन सिग्नेचर किससे करवाना है वो आपको यहाँ पे बताया गया है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाके आप साइन करवा सकते हैं या किसी अदर जो होता है अथॉरिटी के पास आप जा सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इन अथॉरिटी के पास आप जा सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास अगर आप नहीं जा पा रहे हैं तो आप इन मजिस्ट्रेट के पास भी जा सकते हैं। जो भी आपको सरल लगे, जो भी आपको आसान लगे, उन मजिस्ट्रेट के पास आप जा सकते हैं, अथॉरिटी के पास जा सकते हैं। बस आपको तहसीलदार के पास आपको नहीं जाना है। तहसीलदार के पास जाएंगे तो ये काम आपका नहीं होगा। सेंट्रल लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका तहसीलदार से नहीं बनेगा, तो आपको तहसीलदार के पास आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। आपको जो यहाँ पे मैंने आपको बताया है अथॉरिटी, उन अथॉरिटी के पास आपको चले जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका साइन सिग्नेचर हो जाएगा और आपका सेंट्रल लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑनलाइन भी बनता है, ऑफलाइन भी बनता है। ऑनलाइन अगर आप बनवाते हैं तो आपका टाइम लगेगा, इसलिए ही आपको करना क्या है, ऑफलाइन आपको बनवाना है। अब आपको ओबीसी नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट बनवाने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका राशन कार्ड आपको लेके जाना है। इसके बाद आपका जो भी यहाँ पे आधार कार्ड होगा वो लेके जाएंगे। ओबीसी नॉन क्रिमिनल का सर्टिफिकेट अगर आपने बनवाया है स्टेट लेवल में तो वो सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी सर्टिफिकेट या जो भी आपका डॉक्यूमेंट लगा था स्टेट लेवल में बनवाने के लिए वही डॉक्यूमेंट लेके आपको जाना है सेंट्रल लेवल का बनवाने में। तो इस प्रकार आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो भी लगता है वो आप लेके जाएंगे। मैंने आप लोगों को डॉक्यूमेंट पहले ही बता दिया क्या क्या डॉक्यूमेंट आपका लगने वाला है। ये सारे डॉक्यूमेंट लेके जाना है। आपका जो साइन सिग्नेचर होता है यहाँ पे हो जाएगा। जैसे आपका यहाँ पे साइन सिग्नेचर कर देते हैं, आपका सेंट्रल लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो आप बन जाएगा। इसको आप अपलोड कर सकते हैं आरआरबी के ऑफिशियल साइट में, कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन एक जो फॉर्म होता है ये भी आपको फिल करना होगा और आपको इसको साइन सिग्नेचर करना होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये जो डिक्लेरेशन होता है ये आपको स्वयं के द्वारा करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे कैंडिडेट का आपको सिग्नेचर करना होगा, कैंडिडेट का नाम देना होगा, आरआरबी का यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपको देना होगा, प्लेस और आपको डेट भी यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो ये आपका ओबीसी नॉन क्रिमिनल के लिए यह डिक्लेरेशन रहने वाला है। ऐसे ही देखिए दोस्तों, यहाँ पे अदर जो भी कैटेगरी होते हैं वो उनके लिए भी आप यहाँ पे आ, ये जो फॉर्म होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। वो फॉर्म आप यहाँ पे फिल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका फ़ोटो भी लगने वाला है, तो फोटो भी आप लेते जाएंगे। अगर आप ओबीसी नॉन क्रिमिनल से बिलोंग करते हैं तो आपको एक फ़ोटो भी लेके जाना है और आपका ये जो फॉर्म होता है ये आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया है कैसे आपको डाउनलोड करना है। ऐसे ही देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप एबीसी अगर आप यहाँ पे से बिलोंग करते हैं, एबीसी अगर आप यहाँ पे कम्युनिटी से आते हैं तो इसके लिए भी आपको सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट होता है या जो फॉर्म होता है वो आपको मिल जाता है। ये डाउनलोड करेंगे और आपको जानकारी को फिल करना है। जैसे कि देखिए दोस्तों, यहाँ पे नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, एज हो गया, आपका जो भी यहाँ पे डोमिसाइल जो एड्रेस होता है वो आप फिल करेंगे। इनकम आपको यहाँ पे दे देना है, जो भी इनकम होगा, डेट और सिग्नेचर आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे सिंपल ही ऊपर के स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको मल्टीपल जो भी सर्टिफिकेट होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी कास्ट कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं वही कास्ट कम्युनिटी का आपको सर्टिफिकेट जो होता है या फॉर्म होता है वो आपको डाउनलोड करना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो ई डब्ल्यू एस के लिए भी आपको यहाँ पे मिल जाता है आपका फॉर्म। ई डब्ल्यू एस के लिए आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे और जो मैंने फॉर्मेट बता दिया है कैसे आपको फुल फिल करना है जानकारी को, वैसे ही सारी जानकारी को आपको फिल करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे S T, S C, O B C non creamy layer और ई बी सी का यहाँ पे मैंने बताया है। ऐसे ही आपको ई डब्ल्यू एस का भी जो भी फॉर्म होता है वो आप फिल करेंगे और आपको जो साइन सिग्नेचर कैसे करवाना है, कहाँ पे करवाना है, ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो इस प्रकार जानकारी दोस्तों, I hope आप लोगों को ये जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको जानकारी को कैसे फिल करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं कम्युनिटी डिटेल सेक्शन में आ चुका हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे कास्ट सेलेक्ट करना है, कम्युनिटी सेलेक्ट करना है। नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे नॉन क्रीमी लेयर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप जो सर्टिफिकेट आप बनवाएंगे, सेंट्रल लेवल में जो सर्टिफिकेट आप बनवाएंगे उस टाइम आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। वही सर्टिफिकेट नंबर को आपको यहाँ पे फिल कर देना है इस वाले बॉक्स में। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी नंबर आप यहाँ पे एंटर कर रहे हैं, आपको वही सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे फिल करना है जो आपका सेंट्रल लेवल में आपका सर्टिफिकेट जब आप साइन करवाएंगे उस टाइम आपको एक सर्टिफिकेट नंबर दिया जाएगा, उसी में आपका जो फॉर्म होता है उसी में आपका साइन सिग्नेचर जैसे करेंगे अथॉरिटी, वहीं पे आपका जो सर्टिफिकेट नंबर होता है वो आपको प्रोवाइड करा देंगे। वो सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा। अथॉरिटी का नाम आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे।
जिसके पास आपने साइन सिग्नेचर करवाया है, जो भी अथॉरिटी के पास, उस अथॉरिटी का नाम आपको यहाँ पे, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे उस अथॉरिटी का जो भी यहाँ पे होता है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि अगर आपने कलेक्टर के पास अगर आपने करवाया है तो कलेक्टर आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। डिप्टी कलेक्टर के पास अगर आपने करवाया है तो आप यहाँ पे डिप्टी कलेक्टर सेलेक्ट करेंगे। अगर आप डिप्टी कमिश्नर के पास अगर आपने करवाया है तो आप डिप्टी कमिश्नर आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास अगर आपने करवाया है ये सर्टिफिकेट अथॉरिटी जो होता है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इस प्रकार। इसके बाद आप यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जिस भी स्टेट से आपका ये सर्टिफिकेट इशू हुआ है वो स्टेट आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इशूइंग डेट आपको देखने को मिल जाएगा वहीं पे, जब आप सर्टिफिकेट बनवाएंगे वहाँ पे आपको डेट भी मेंशन किया जाएगा, वही डेट आपको यहाँ पे क्या करना है, फिल कर देना है इस वाले बॉक्स में। तो इस प्रकार आपको यहाँ पे कास्ट कम्युनिटी जानकारी फिल करना है। कास्ट जो भी सर्टिफिकेट होता है वो आप बनवाएंगे इसी प्रकार। आई अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे।